हेलो दोस्तों, आज मैं बात करूंगा एक वेब सीरीज़ है inside Man. ये चार एपिसोड्स हैं इसके और चारों एपिसोड कमाल के हैं। तो जो मूवी का जो प्लॉट है, webseries का जो प्लॉट है वो पूरा इस तरीके से समझा देता हूँ। एक बंदा है जो जेल के अंदर बंद है, उससे लोग सलाह तरह तरह की सलाह लेने आते हैं। और एक पादरी है जिसका बेटा है, वाइफ है, उसके बच्चे को एक होम ट्यूशन के लिए एक टीचर आती है पढ़ाने के लिए। अब वहाँ सीन क्या होता है कि जो ट्यूशन पढ़ाने के लिए जो टीचर आती है वो उसकी जो पेन ड्राइव है उसके अंदर कुछ ऐसी चीज़ देखती है जिससे वो भड़क जाती है। उसको शक होता है अगर कि अगर इस बच्चे को अभी नहीं संभाला गया तो ये आगे चल के कुछ भी हो सकता है। तो वो उसकी पेन ड्राइव में होता क्या है कि कुछ ऐसी आपत्तिजनक वीडियोस होती हैं जो क्रिमिनल ऑफेंस में आती हैं और जब वो उसके बाप को बताती है, यानी कि पादरी को बताती है ऐसी ऐसी चीज़ें, तो पादरी डर जाता है कहीं अगर ये पुलिस को ना बता दे, अगर पुलिस को उसने बता दिया तो मेरे बेटे का करियर तबाह हो जाएगा। वो क्या करता है, उसको किडनैप कर लेता है वहाँ पे। अब जो टीचर है इसकी एक दोस्त बनी होती है हाल फिलहाल में, जिसकी इसने मदद की होती है ट्रेन के अंदर, वो इसको ढूंढ रही होती है। अब वो इसको मतलब एक तरह से वो उस जेल वाले बंदे के पास चली जाती है इसको पूछते हुए इसके इसके बारे में कि ऐसे ऐसे मेरी एक फ्रेंड है और कई दिन से वो लापता है, उसका कुछ पता नहीं चल रहा। तो वो उसको आ, कुछ कहते हैं ना हिडन चीज़ें बताता जाता है, एक तरह से पहेली टाइप के, ये ये हल करोगे तो दूसरा दूसरी पहेली बताता है। फिर ऐसे सॉल्व करते करते इत्तेफाक से वो उसी के उसकी दोस्त के फ्लैट तक उसको पहुंचा देता है, जहां से उसको लीड मिलती है कि उसकी फ्रेंड आखिर है कहाँ पे। तो होता क्या है कि जो टीचर है वो अपने बच्चे को बचाते बचाते वो अपने पूरे घर को उस केस में इन्वॉल्व कर लेता है, यानी कि उसकी वाइफ भी उसमें इन्वॉल्व हो जाती है, उसका बेटा भी इन्वॉल्व हो जाता है। और टिल the and जो उसका बेटा है वो इंसिडेंट मतलब इत्तेफाक से क्या होता है ना, कुछ चीज़ें इस तरीके से वर्कआउट होती हैं कि वो उसका बेटा ही अपने टीचर को जान से मार देता है। और वो सारा इल्ज़ाम जो है पादरी अपने ऊपर ले लेता है। गलती किसकी होती है उस पेन ड्राइव को देने में? उसका जो पादरी का असिस्टेंट होता है, दरअसल वो पेन ड्राइव उसकी होती है और वो छुपाता है उसकी माँ से, और वो पेन ड्राइव गलती से अपने बेटे को देता है, बेटा टीचर के हाथ में सौंप देता है। तो टीचर को ये लगता है शायद ये पेन ड्राइव इसी की है। अब यहाँ से चीज़ें जो है ना बड़ी ख़तरनाक हो जाती हैं। अब जो जेल के अंदर बंदा बंदा है उसके ऊपर इल्ज़ाम है कि उसने अपनी वाइफ को जान से मार दिया और उसका गला काट के उसकी गर्दन कहीं छुपा दी है। जब ये दोनों आमने सामने आते हैं, पादरी और वो जेल के अंदर जो बंदा मौजूद है, जो कैदी जो कैद में होता है, वो कहता है तुम्हारे साथ जो गुजर रही है ना वो तुमसे मेरे से बेहतर कोई और नहीं समझ सकता। यानी कि जो मैं यहाँ पे हूँ ना किसी वजह से, तो वो जो चीज़ है वो तुमसे बेहतर कोई नहीं समझ सकता।